गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम आपको मैथ्स क्लास फर्स्ट की चैप्टर नंबर एट, जिसमें कि आपको बताया गया है addition of the of two digit number, यानी दो अंकों की संख्या का जोड़ किस प्रकार से हम कर सकते हैं। तो इसमें बच्चों देखिए ऊपर से सिक्स और ये वन, तो सिक्स में वन ऐड करेंगे तो कितना हो गया सेवन, तो सेवन आपने नीचे लिख दिया। अब फोर में टू तो फाइव और ये सिक्स, फाइव और सिक्स, तो आपने सिक्स यहाँ लिख दिया। अब देखिए बच्चों ये सिक्स कौन से स्थान पर है, फोर तो है टेंस के स्थान पर। आपको पहले भी समझाया था कि इसमें पहला जो अक्षर होता है वो सॉरी पहली जो नंबर्स होता है वो सिक्स, तो ये है वंस प्लेस पे और फोर है टेंस प्लेस पे। ये वंस प्लेस और ये टेन प्लेस। तो देखिए सिक्स को लिखेंगे वंस प्लेस पर और फोर को लिखेंगे टेंस प्लेस पर, तो इनको भी जोड़ सकते हो। तो सेवन तो वंस आ गए और फोर और टू सिक्स टेंस आ गए। तो ये आंसर है forty six plus twenty one equal to sixty seven. अब देखिए बच्चों एक्सरसाइज में question number one, add the following using expanded form. Expanded कहते हैं विस्तार पूर्वक संख्या को लिखना और फिर इसको ऐड करना। थर्टी टू को लिख सकते हैं three tens and two ones. तो इसमें बच्चों थ्री तो टेंस प्लेस पे है तो यहाँ थ्री आएगा, टू वंस प्लेस पे है तो टू यहाँ आएगा। इसमें सेवनटीन में वन टेंस प्लेस पर है और सेवन वन प्लेस पे है, तो आपने यहाँ लिख दिया इसको। अब आप ऐड करेंगे टू और सेवन नाइन, थ्री और वन फोर, टू और सेवन आप ऐड करेंगे, सेवन के बाद में टू खाने चलें एट और नाइन, तो यहाँ पर आ जाएगा नाइन और थ्री के आगे एक और गिनती बोलोगे आप तो क्या आ जाएगा फोर। तो फोर्टी नाइन इसका आंसर आ गया। उसको बोलेंगे कैसे, फोर टेंस और नाइन वंस। तो बच्चों दूसरा देखें आप, सेवन इसको लिख सकते हैं वन टेंस और सेवन वंस और फोर टेंस और टू वंस। सेवन और टू को ऐड करेंगे, सेवन के बाद में टू नंबर बोलो एट और नाइन, तो नाइन आ गया। फोर के बाद में वन बोलो, फोर और वन फाइव टेंस, और इनको ऐड किया सेवन और टू नाइन और फोर और वन फाइव। तो ये बच्चों आपको क्वेश्चन नंबर जो वन है उसको आपको नोट इसमें बुक के अंदर ही सॉल्व करना है। ओके बच्चों, हैव ए नाइस डे।